समाप्त। अब सभी छात्रों की कॉलेज एडमिशन की बारी आ गई। जो भी BA, BSc, BCom part one में एडमिशन लेना चाह रहे थे, सेकंड मेरिट लिस्ट बहुत सारी कॉलेज यूनिवर्सिटी का कब जारी होगा, First Merit List कब आएगा, तो सारी जानकारी यहाँ पे क्लियर हो गई है। सेकंड और First Merit List के लिए आपको कैसे चेक करना है, सभी यूनिवर्सिटी ने यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट जारी कर दिया गया है। दूसरी और पहली मेरिट लिस्ट के तहत सभी कॉलेज में एडमिशन शुरू है। जो ऑनलाइन नहीं भी करवाए हैं उनका भी एडमिशन कराने का मौका दिया गया है, यानी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए हैं वो भी यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। तो हम जानेंगे कौन सी यूनिवर्सिटी का सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी हो रहा है और कौन से यूनिवर्सिटी का First Merit List जारी हो रहा है, कैसे चेक करना है। बिहार के सभी यूनिवर्सिटी का हम अपडेट लेकर आ गए, तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा क्योंकि एक एक यूनिवर्सिटी का आपको एक एक करके मैं दिखा रहा हूं। तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पहुंच सके। पूरी वीडियो ध्यान से देखना है आपको। सबसे पहले बात करते हैं जेपी यूनिवर्सिटी की। सबसे ज़्यादा छात्रों को कोई परेशान किया है कोई यूनिवर्सिटी, तो ये है आपका जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा का। बार बार ये बोलता है कि मेरिट लिस्ट आज आ रही है, कल आ रही है, और आखिरकार मेरिट लिस्ट छात्रों को आ ही नहीं पाता है। इसका लेटेस्ट अपडेट है कि मेरिट लिस्ट जो है वो कभी भी जारी कर सकता है। हो सकता है आज शाम तक फिर से ये मेरिट लिस्ट जारी कर दे, या कल तक आपका जो भी छपरा से है जेपी यूनिवर्सिटी का वेट कर रहे हैं मेरिट लिस्ट, कभी भी इनका मेरिट लिस्ट जारी हो रहा है तो आप लोग एक्टिव रहें। आज शाम या कल तक फिर से ये मेरिट लिस्ट जारी कर सकती है। एक एक करके सभी यूनिवर्सिटी का आपको बताने जा रहे हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको बिहार हेल्प डॉट इन आपको क्लिक करना है। बिहार हेल्प डॉट इन जैसे ही क्लिक करेंगे आपको फटाक से नीचे की ओर जाना होगा और यहाँ पे यूनिवर्सिटी का अपडेट आएगा, जहाँ से आप बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी का मेरिट लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे वो सेकेंड हो या First Merit List हो। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं यूनिवर्सिटी अपडेट, यहीं से आप बिहार के सभी यूनिवर्सिटी का मेरिट लिस्ट जो है वो डाउनलोड कर पाएंगे। सभी यूनिवर्सिटी का लिंक जो है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं एक एक करके सभी यूनिवर्सिटी का। वही बात करें BNMU Bhupendra Narayan Mandal university की, इसका मेरिट लिस्ट कब जारी हो रहा है, तो इसका भी लेटेस्ट अपडेट ये है कि मेरिट लिस्ट जारी करने की सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। बस आज और कल में मेरिट लिस्ट जो है वो ये कभी भी जारी कर सकती है। ठीक है, तो आप लोग को घबराना नहीं है, अचानक से मेरिट लिस्ट आपका BNMU का आज या कल में आपका जारी हो जाएगा। तो जो भी BNMU के स्टूडेंट हैं सारे डॉक्यूमेंट मधेपुरा वाले रेडी रखें, आपका मेरिट लिस्ट के तहत जो है आपके कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। तो आज या कल में आपका कभी भी मेरिट लिस्ट यहाँ पे BNMU जारी कर सकती है। अब बात करते हैं अगले यूनिवर्सिटी का सेकेंड मेरिट लिस्ट के लिए नई अपडेट देखते हैं कि किस यूनिवर्सिटी का सेकेंड मेरिट लिस्ट किस दिन जारी हो रहा है। पूरी वीडियो ध्यान से यहाँ से देखते चलें आप लोग। सेकेंड मेरिट लिस्ट का बात करें बिहार यूनिवर्सिटी का, ठीक है, मुजफ्फरपुर यूनिवर्सिटी का, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे 12 सितंबर तक जो है वो तीन वर्षीय जो आपका वोकेशनल कोर्स है उसका एडमिशन चल रहा है। इसी वजह से यूनिवर्सिटी जो है वो आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी नहीं कर रही है, यानी 12 सितंबर के बाद जो है वो अपडेट जारी करेगी सेकेंड मेरिट लिस्ट को लेकर। तो यहाँ पे उम्मीद लगा सकते हैं कि 12 सितंबर के बाद ही अब बिहार विश्वविद्यालय यानी कि आपका मुजफ्फरपुर यूनिवर्सिटी का merit list second merit list जारी होगा, ठीक है, 12 सितंबर के बाद ही जारी की जाएगी। बढ़ते हैं दूसरे यूनिवर्सिटी की ओर, LNMU Lalit Narayan Mithila university का तो First Merit List आपका 31 अगस्त को जारी हुआ था और उसके अनुसार जो है 8 सितंबर तक आपका एडमिशन जो है वो लिया गया था। उसके बाद जो है आपका सेकेंड, थर्ड और फोर्थ मेरिट लिस्ट के जारी होने की बात कही गई थी। यहाँ पे अभी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है कि second merit list Lalit Narayan Mithila university कब जारी कर रही है। हालांकि यहाँ पे 8 सितंबर तक आपका एडमिशन समाप्त हो चुका है, तो मेरिट लिस्ट जो है बहुत जल्द जारी होने वाला है। दो से तीन दिन में फिर से आपका second merit list Lalit Narayan Mithila university जारी कर देगी। तो बिल्कुल तैयार रहें सेकेंड मेरिट लिस्ट में जिनका भी नाम होगा एडमिशन जरूर से करा लेना, क्योंकि अगर आप एडमिशन नहीं कराओगे तो थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आने के कोई चांसेज नहीं रह जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बता दें कि मिथिला यूनिवर्सिटी जो है चार मेरिट लिस्ट तक जारी करती है, तो अभी आपका सेकेंड आएगा, थर्ड आएगा, फिर फोर्थ मेरिट लिस्ट आएगा, उसके बाद ही आपको स्पॉट एडमिशन का मौका मिलेगा, खासकर ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी का, ठीक है। दूसरे यूनिवर्सिटी का देखते हैं, वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा का, तो यहाँ पे भी एडमिशन जो है वो समाप्त हो चुका है। First Merit List का 8 सितंबर तक ही आपका एडमिशन था। 8 सितंबर तक जो भी यहाँ पे एडमिशन कराए हैं कॉलेज में, First Merit List के आधार पर उनका एडमिशन हो गया है। उसके बाद एडमिशन की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है और यहाँ पे सेकेंड मेरिट लिस्ट जो है वो यहाँ पे जारी होने जा रहा है। तो सेकेंड मेरिट लिस्ट कब जारी होगा वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी का, इसकी बात कर ले तो क्योंकि यहाँ पे 8 सितंबर तक एडमिशन चला है, उसके बाद कॉलेज जो है वो यहाँ पे सीट अपडेट करेगी कहाँ कितनी सीटें बची बची है, जिसमें आपका तीन से चार दिन लगेगा और उसके बाद जो है आपका सेकंड मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। तो यहाँ पे उम्मीद लगा के रख सकते हैं कि तीन दिन के आसपास जो है वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आपका सेकंड मेरिट लिस्ट जारी कर देगी। हालांकि जो भी अपडेट आएगा इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेंगे। बात करें पूर्णिया यूनिवर्सिटी पूर्णिया का, तो पूर्णिया यूनिवर्सिटी में First Merit List तो जारी हो गया, लेकिन उसमें एडमिशन पे रोक लगा दिया है, यानी एडमिशन नहीं होगी। जिनका भी मेरिट लिस्ट में नाम आया है उनका भी एडमिशन पे रोक लगा दिया गया है। तो कुल मिलाकर एडमिशन की प्रक्रिया बहुत लंबित चल रही है। पूर्णिया यूनिवर्सिटी में मेरिट लिस्ट आने से भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ है, एडमिशन पे रोक लगी हुई है। अब यहाँ पे एडमिशन पे रोक कब हटती है, अब देखिए दो से तीन दिन में हट जाती है तो अच्छी बात है। और उसके बाद जो है एडमिशन चलेगा करीब करीब आठ दिन के आसपास, और उसके बाद ही सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। तो जिनका First Merit List में नाम आ गया है तो उनका जब एडमिशन रुका हुआ है तो सेकेंड मेरिट लिस्ट में सोच सकते हैं आपको 10 से 12 दिन तक लग सकता है। अगर दो दिन में आपका First Merit List में जो छात्र शामिल हुए हैं उनका एडमिशन शुरू हो जाता है तो। हालांकि बोला गया था कि 5 सितंबर तक नामांकन लेने के लिए निर्देश दिया गया था, लेकिन उस पर रोक लगा दिया गया, तो अभी तक शुरू नहीं किया गया। जैसे ही शुरू होगा आपको इस चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो भी अपडेट आएगी इस चैनल पर आपको मिलती।
अब जो भी छात्र ऑनलाइन नहीं कर पाए, रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाए हैं, वो यहाँ पे पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में स्पॉट राउंड एडमिशन के तहत यहाँ पे नामांकन ले सकते हैं। आपको बता दें कि स्पॉट राउंड एडमिशन के तहत जो भी नामांकन लेना चाहते हैं वो 16 से 19 सितंबर तक फिर से यहाँ पे आप ऑनलाइन स्पॉट राउंड एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसके बाद जो है स्पॉट राउंड का नामांकन जो है 20 सितंबर से शुरू किया जाएगा। 20 सितंबर से लेकर जो है 23 सितंबर तक आपका एडमिशन चलेगा, ठीक है, और उसके बाद जो है वो आपका एडमिशन समाप्त हो जाएगा यहाँ पे। तो जो भी अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाए हैं, उनका आखिरी मौका पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी ही है, तो जरूर से आप एडमिशन करा लीजिएगा। 16 से 19 सितंबर तक आपका ओपन मेरिट लिस्ट के लिए आवेदन होगा और जो छात्र आवेदन करेंगे वही उसमें एडमिशन ले सकते हैं। उसमें भी आपको कॉलेज आवंटित होगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है। तो इस चैनल पर जरूर से बने रहिएगा। जो भी आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए हैं 16 से 19 सितंबर तक आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, ठीक है गाइस, सारी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है। और दूसरी बात कि जो नहीं करवा पाए हैं उनके लिए एक और बड़ी इन्फॉर्मेशन है, वो भी देख लीजिए। स्पॉट राउंड के तहत जो एडमिशन होता है उसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको कॉलेज देखने होते हैं ऑनलाइन पोर्टल पर जाके कि किस कॉलेज में कितनी सीटें बची हुई है, जो कि आप अगर पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में कर रहे हैं तो पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके 16 से 19 सितंबर तक आप जो है यहाँ पे आवेदन तो कर ही पाएंगे, लेकिन कॉलेज कहाँ कितनी बची हुई है वो भी आप देख पाएंगे। उसी के अनुसार आप रजिस्ट्रेशन करवाना ताकि आपको सही कॉलेज मिल सके। ऐसा ना हो कि फिर आप कॉलेज सेलेक्ट करें और उस कॉलेज में पता चले कि सीट ही ना हो, तो ऐसी गलती बिल्कुल मत करना। कैसे आपका स्पॉट राउंड में ऑनलाइन करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। 16 सितंबर को मैं बिल्कुल बताऊंगा कैसे आपको कॉलेज में सीटें देखनी है, उसके बाद कैसे आप ऑनलाइन कर सकते हैं। ठीक है गाइस, तो सारी इन्फॉर्मेशन समझा दी गई है। बने रहे इस चैनल पर, एक भी अपडेट आपसे मिस नहीं होगी। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video. Video को शेयर जरूर करें।